आपका सिविल सर्विस पूर्योटू चनल में सुबरी बड़ी UPSC, CSC Answer Writing Guidance प्रोग्राम में आपका बेहत स्वागत है जो लोग विश्वास बना कर चल रहे हैं जो लोग विश्वास के साथ जुड़े हैं उनके साथ बिलकुल विश्वास घात नहीं होगा आप यकीन मानो अगर आप कहीं पर Answer Writing Guidance प्रोग्राम जोईन किये हुए हो तो आप विडियो को इस सेशन को आप अपने क्लास से कंप्रिजन करके देख सकते हैं कि कितनी होनेश्टी कितनी इमानदारी से आपको कंटेंट दिये जा रहे हैं इस विडियो का इस सेशन का सबसे महत्पूर बात ये है कि यहाँ पर ना सिर्फ Answer Writing प्रैक्टिस कराने की कोशिस की जा रही है यहाँ पर जो कोश्चन से उसके कंटेंट को भी आपको बताने की कोशिस की जा रही है कि आपका एक नोच तयार हो सके आपके प्रिप्रेशन्स में सिर्फ और सिर्फ बहुत जादा नहीं तो एक से दो परसेंट अगर इस विडियो का योगदान हो जाता है तो भी मैं मानूंगा कि यह विडियो यह चैनल अपनी मोटिव में विल्कुल काम्याब चल रहा है ठीक है सो कोश्चन्स आपके समझ है कि दोएद सासन विवस्था में आप क्या समझते हैं यह एपिसोड 6 है एपिसोड नमबर यह 6 है 1,2,3,4,5 अल्यड़ी अपडेट हो चुके है आप जब चैनल पर जाएंगे तो प्लेलिस्ट बना हुआ है प्लेलिस्ट में UPSC Answer Writing Guidance Program के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है सो आप वहां से वन वाई वन करके सारे कोश्चन्स को देख सकते हैं ना सिर्फ Answer Writing कराई जा रही है यहाँ पर मेंस कम प्लेलिस्ट के प्लेलिस्ट को साथ में कराया जा रहा है ताकि आपको कंटेंड भी एक बेहतर तरीके से मिले ठीक है आप जो भी क्वेरी है कमिंट बॉक्स में आप कर सकते हैं या सिवील सर्विस पूर आप क्या समझते हैं बंगाल में कैसे इस बिवस्था ने कंपनी को इस्थाई तो प्रदान किया कोशन क्या कह रहा है जब भी आप मेंस का एंसर आइटिंग करेंगे या संघ लोग सेवा आयोग हो तो कोशन को आप एक से दो बार पढ़िए ठीक है कि दोएद सासन बिवस्था से आप क्या समझते हैं यानि कहा क्या जा रहा है कि जो दोएद सासन बिवस्था है ठीक है हमें उसके बारे में जानना पड़ेगा बंगाल में कैसे इस बिवस्था ने इस थाई तो प्रदान किया तो पहला तो हो गया द्वैद सासन विवस्था, दूसरा नंबर हमें क्या जानना है कि यह विवस्था, कहां पर था, ठीक है, और इसके बारे में क्या जानना है किसके द्वारा था, किसके द्वारा था, ठीक है, और हम क्या जानेंगे कि किन-किन, किन-किन छेत्र में था, ठी है और हम इसके बारे में क्या जानेंगे कि इसके अंतरगत अंतरगत कौन-कौन छेत्र आया था ओके अगर हम इतनी बातों को जान लेते हैं तो यह बताईए आप कि क्या पूरे के पूरे questions को हम fulfill कर दे रहे हैं ठीक है हम answer writing कप करते हैं जब हमारा एक portion तयार हो जाता है तो उस पे जो भी UPSC के questions आये होते होते हैं पूर्व में या संस्थाओं के द्वारा जो questions बनाए गए होते हैं as a practice उसके माध्यम से हम questions को करते हैं इससे हमें दो फायदा होता है पहला फायदा यह होता है कि हमारा एक mains का strategic preparations हो रही होती है हमें फिलेंस के 3 से 4 content मिलेंगे वो क्या मिलेंगे इसमें हम classic invasive की बात करने वाले हैं बंसर यूद की बात करने कि क्योंकि इसके content है ठिक है हम एक holistic बात करने के बाद जब इस questions के सारे content को आपको जानकारी दे देंगे उसके बाद हम लिखेंगे लाइब लिखेंगे साथ में आप भी लिखें मैं कोसिस यहीं करता हूँ कि साथ में हमारे साथ आप भी लिखो ताकि जो भी content रहे आपको याद भी हो जाए second number पे आपको एक comprehensive confidence का अंदर से increment हो कि आप एक अच्छा काम करना सुरू कर दिये हैं अपनी पढ़ाई में एक अच्छा समय देना सुरू कर दिये हैं साथ ही साथ देखी जो mains होता है सारा का सारा खेल content की और जानकारी की होती है ठीक है और आप इर्दगिर्द देख रहे होंगे कि आपके इर्दगिर्द जितने भी एक अच्छे अभिव्यक्ति है ना उनको एक अच्छा knowledge होता है लेकिन क्या जिन सब्दों के अंतरगर्थ आप से बाते पूछी जा रहे हैं क्या उस सब्द के अंतरगर्थ आप अपनी बातों को कहने सामर्थ है कभी-कभी होता है कि कुछ लोगों को एक विस्तारवादी बात करने के आदत होती है लेकिन अगर उहां पर limitation लगा दे कि 150 वर्ड में आपको बाते करनी है और बातों को समझा देनी और मुझे बाते समझ में आ जानी चाहिए तो कि आप सामर्थ है उन्ही बातों के यहाँ पर practice कराया जा रहा है ठीक है हमारे कुछ अच्छे member है हमारे सदसे है channel के जो कह रहते कि क्यों सिर्फ एक कही questions कराया जा रहा है एक से दो तीन questions कराओ मैं कहा था ना कि थोड़ा थोड़ा लेबल बढ़ाता जाओंगा और आप हलका हलका थकना शुरू कर दोगे क्यों क्योंकि यह जो preparation से यह जो तयारी है यह बहुत patience मांगती है बहुत patience से काम किया जाता है तभी आप बूद बूद से अपना घड़ा भरोगे ठीक है चलिए अब बात करते हैं questions को एक बार दुबारा देख लेते हैं दोएदसासन ब्यवस्था से आप क्या समझते हैं यानि कि दोएदसासन ब्यवस्था है क्या simple सी बात है बंगाल में कैसे इस ब्यवस्था को company को इस्थाय को दिया अब देखे किस company की बात की जा रही है किस company की बात की जा रही है company कौन सी East India company की बात करी जा रही है ठीक है जो British सामराज भारत में एक विस्तारवादी नीती के तहट छोटे छोटे राजियों को पहले मिलाने के साथ साथ एक अपना सामराज भारत में बना लिया था प्रिटिस सामराजी स्थापित कर लिया था हम उनकी बात कर रहे हैं ठीक है चलिए अब एक ओवर्विव जान लेते हैं उसके बाद हम उन कंटेंटों को अरेंजमेंट करके तो बड़े लेबले में बात करेंगे लेकिन उसको जब लिखेंगे तो छोटे में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे चलिए उन ही के बारे में बात करते हैं पहले उसके बाद लिखते हैं देखिए जो द्वैद सासन था न उसका सुरुवाद कहां पे हुआ था बेंगॉल में हुआ था आयसा नहीं है कि द्वेट सासन सिर्व बंगौल में हुआ था लेकिन एक जो बहतरीन अस्तित आयात उभर कर वो बंगौल में आया था अधर्वाइस जो अंग्रेज थे वो हर एक जगा पर क्या काम करते थे कि कंधे पर रहके बंदू चलाते थे यानि कि बदनाम हो जमिदार बदनाम हो राजा और पीछे से ट्रिगर कौन दवा रहा था वो अंग्रेज दवा रहा था तो वो हर जगे आयसे रणनीती का इस्तेमाल किये है लेकिन बेहतरीन जो उसका सिनरियो समझ में आया वो बंगौल में समझ में आया थीक है देखे तो जो द्वैद सासन है ना वो बंगाल राज में में हुआ ठीक है अब इसमें बात करें दो ऐसे कंटेंट है जिसे पलासी का यूद जो की 1797 में हुआ ठीक है टा का यूद है वह 1757 में हुआ ये भी पूछा जाता है कि पलासी का यूद कब हुआ था 1797 हुआ था ओई कहा हुआ था बक्सर का यूद ठीक है बक्सर का यूद ये कब हुआ था तो बक्सर का यूद हुआ था 1764 में अब कहोंगे भीया यहां पर इसका के इस्तिमाल में बतारू इसका क्या इस्तिमाल है देखिए जो पलासी का यूद हुआ था 1757 में और बक्सर का जो युद्ध हुआ था 1764 में का परडाम था ठीक है परडाम था कि जो द्वैद सासन था उसका इस्टपाई तो सामने आया और इनका इनका जो सुरुवाती इस्टिबिल्टी कहां सा तो इलहाबाद संधी से इलहाबाद संधी से अपना स्वरुव बिल्कुल इस्पष्ट कर लिया था कि द्वैद सासन की बात यह कर रहे हैं ठीक है अब यहाँ पर एक बात ओ रहाया इलहाबाद संधी ठीक है इलहाबाद संधी क्लियर अब हम बारी बारी बात कर लेते हैं पहले हम इलहाबाद संधी के बारे बात कर लेते हैं, फिर पलासी के बारे बात कर लेंगे, फिर बकसर के बारे बात कर लेंगे, आपको द्वैद सासन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, चाहे इस हिसाब से कोश्चन आये तो भी क्लियर कर लोगे, 250 सब्द के Limitations क्या साथ है तो भी बात कर लोगे जिस भी तरह से आएगा जब है Content हमको पता है तो तुम अपने चाहे कैसे भी पूछो मैं बताने में सामर्थ हूँ ठीक है तो ये तीन Content पर हम पहले बात कर लेते हैं फिर Questions के Structure पर बात कर लेंगे फिर हम लोग Answer Rating कर लेंगे ठीक है तो हम बात पहले कर लेते हैं इलहाबाद की संधी पर ठीक है इंग चेंज कर लेते हैं इलहाबाद की संधी एक बात उह दिया रखना कि इलहाबाद का नाम अब प्रयाग राज हो गया है तो ऐसा नहीं कि प्रयाग राज की संधी लिएगे नहीं ऐसा कुछ नहीं है अब इलहाबाद की संधी लिखेंगे क्योंकि आज भी प्रयाग राज में इलहाबाद उपस्थी थे जगे उपस्थी थे ठीक है ना चलिए बात करते हैं इलहाबाद की संधी की, दिखे जो इलहाबाद की संधी वो कब होई थी, तो वो 1765 में हुआ था, इलहाबाद की संधी 1765 में हुआ था, ठीक है, 1765 में कलाइब बंगाल का गवर्नर जिनरर की रूप में आया, और अपुड कारिपुड करने हे तो अंग्रेजों को बंगाल में सरोच सक्ति बनाने में जुट गया तो याद रखना ये किस से जुड़ा हुआ है क्लाइव से क्लाइव थोड़ा सा राइटिंग मेरी नहीं बन पाती है टच पैट पे थोड़ा सा आप इग्नोर करना मैं बोल भी रहा हूँ तो आप बोलने से भी आप सुन सकते है तो क्लाइव जो है वह क्लाइव क्लाइव जो है वहाँ बेंगॉल में गवर्नर के रूप में आया और जो अंग्रेज वहाँ पर थे अधूरे सक्ति के रूप में अपूर सक्ति के रूप में ठीक है, 1765 में दो संधियां होई, ठीक है, दो संधियां होई, clear, जो पहला संधि हुआ, एक मुगल सासक, साह आलम सेकेंड के साथ, और दूसरी अवद के नभाब के साथ, इसको भी आप no down करेंगे, ठीक है, मुगल सासक, साह आलम, दूति, के साथ, के साथ और दूसरा अवद के नभाब के साथ, ठीक है, अवद के नभाब के साथ, clear, आपको याद रखना है, कि जो इलहाबाद के संधि हुई है, उसका समय क्या था, 1765, गवर्नर कौन था, क्लाइब, जब क्लाइब भारत में आया, तो वह क्या किया, कि बेंगौल में, अंग्रेजों को एक सक्तिसाली, एक सक्तिसाली इस्थाइ तो देने के लिए काम करना सुरू कर दिया, उसने 1765 में दो संधिया किया, ठीक है, क्या मुगल सासक साह आलम द्यूती के साथ, और अवद के नभाब के साथ किया, ठीक है, अवद के साथ उसने संधि क्या किया, कि नभाब और अंग्रेज के बीच, संधि के अंतरगत, नभ आव इलहाबादेवं कोरा साह आलम द्विती को देने का कमपनी को 50 लाख रुपए यूध में जो छती पूर्ती हुई थी उसको पूरा करने के लिए बात कही गई थी और जो बनारस के थे जागिरदार बलवंध सिंग को इस जो इस टेट था उसका उनको पूर अधिकार देन और जरूरत पढ़ने पर जरूरत के समय कमपनी को सैन सहायता देने पर बात कहा गया था यह संधी किन से हुआ था अवद के साथ अवद के नबाब के साथ क्लियर बात समझ में आ गई ठीक है और बदले में जो नबाब थे उनके अधिकार छित्र को स्विकार कर लिया गया ठीक है और सेकेंड निमबर पे आता है साह आलम दूती के साथ संधी वो क्या था जो साह आलम दूती के साथ संधी थी आपको याद रखना है कि ये जो दोनों संधिया थी अवद के नबाब के साथ और साह आलम दूती के साथ ये दोनों इलहाबाद की संधी उननी सो स्वरी स् साथ अंग्रेजों के भी संधी हुई उसमें क्या हुआ साह आलम दूती कंपनी के सरक्षड में आ गया ठीक है एक बात देखना पहले क्या करते हैं अवद के नबाब से 16 धिकार एथर्टी वो दिलवाते हैं किसको मुगल सासक साह आलम दूती को फिर यह मुगल सासक साह दूत साह आलम दूती कंपनी के सरक्षड में आ गया और इलहा बाद कारा नबाब दूतीये हुए मुगल सासकों को सौप दिये गया ठीक है और बात्चा दूती इस्ट इंडिया कंपनी को बैंगावल बिहार उडिशा की दिवानी प्रदान कर दिया गया याद रखना कि इसमें क और उडिशा की जो बिहार उडिशा और बेंगौल ठीक है? बेंगौल की जो दिवानी है वो प्रदान किया गया ठीक है? और साथ में क्या हुआ? कमपनी द्वारा वादसा को जो साहलम दूती था को वारसी 26 लाख रुपय का भुकतान प्रदान किया गया कि भीया हम आपको आपके राज को आपको समराज को चलाने के लिए 26 लाग रुपए पर साल यानि पर येर आपको हम देंगे ठीक है अंग्रेजों को दिवानी अधिकार और बंगाल के राजस्वया जो वित्ती प्रसासन था न वो पुड़ नियंत्रण में आ गया अब एक बात बताओ कि जो मेन एकोनोमिक होती है वो तंग्रेजों के हाथ में आ गया प्रसासन चलाने की जुबात है वह नबाब के हाथ में आ गया तो नबाब के पास जब उतना आर्थी किस्तिती मजबूत है नहीं तो फिर नबाब तो वैसे ध्वस्त हो गया नहीं तो चलाई नहीं पैगा समराज तो अंग्रेजों ने तो इस हिसाब से काम किया था अगर वहाँ पे नबाब के इस्तित्वी बिल्कुल खतम कर देते तो जनता थी बिल्कुल आकरोसित हो जाती और अंग्रेज ये नहीं चाहते थे अंग्रेज चाहते थे कि यहाँ पर करते हैं दो काम करते हैं कुछ अधिकार अपने पास ले लेते हैं कुछ अधिकार नबाब को दे देते हैं तो कुछ अधिकार में क्या करते हैं जो आर्थिक वसूली वाला सारे जो पहलू थे उसको अंग्रेजों ने अपने हाथ में ले लिया और जो नियाईक प्रणाली वा बाद नबाबों की जो सैनिक सक्ती थी वास्तों में बृत प्राप्त हो गई और कम्पनी को दिवानी मिल जाने के बाद नबाबों की जो सक्ति पूरत समाप्त हो गई ठीक है उसके बाद हम बात करें कि जो पलासी और बकसर के युद्ध था ना उसका महत्व क्या था कि अंग गाल में अपनी राजनीति सर्वचता इस्थापित करने में अंग्रेज जो है वो सफल हो गए ठीक है तो ये तो देखो हमने बात किया content के बारे में कि पलासी का यूथ और बकसर का यूथ और इलहाबाद की संधी क्या है अब हमने एक overview बात कर लिया है I hope so कि अब हम बनिया से एक अच्छे तरीके से answer लिखने में आप सक्छम होंगे चलिए अभी raise करते हैं आप भी मैं ये बिल्कुल उम्मीद करता हूँ कि आप भी मेरे साथ में विल्कुल एदम live लिख रहे होंगे और चीजों को सुन रहे होंगे अगर पता है तो अतियुत्तम है और नहीं पता है मेरा touchpad पर लिखने का तो मेरे उतनी habit बन नहीं पाती है ठीक है जब हम बात करेंगे आप से studio से तो आई हो सो कि हम लोग आप और हम काफे एक दुसरे से बात करने में अच्छा महसूस करेंगे और एक तरीके से एक linear तरीके से बात हम कर पाएंगे ठीक है चलिए तो बात करत हैं पहले हम format की बात कर लेते हैं ठीक है जस्ट वेट हम पहले format की बात कर लेते हैं कहें किस format की बात करते हैं तो पहले हम जो answer लिखने वाले हैं उसके format की बात करते हैं ठीक है तो यहाँ पर देखें द्वैद सासन है द्वैद सासन को द्वैद सासन से क्या समझते हैं बें 150 word का limitations है, इसमें आप अपनी बातों के 120 word में भी पूरा कर सकते हैं, अपनी बातों को 170 word में पूरा कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि नापातोला 150 word होना चीए, अगर आप 120 सब्दों में बातों को कह पा रहे हैं, तरीके से समझा पा रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, examiner को आपको number द कर रहे हैं, उस हिसाब से आपके writing skill impressive होनी चाहिए, ठीक है, चलिए, format की बात करते हैं, तो दिखिए, यहाँ पर क्या करेंगे, कि जो हमारा format है, उसमें पहला number पे क्या आएगा, भूमिका आएगा, ठीक है, हमारा भूमिका आएगा, clear, भूमिका के बात क्या आएगा, अब पाएगे questions के body पे, की questions क्या आप पूछ रहा है, द्वैद सासन ब्यवस्था से आप क्या समझते हैं, तो द्वैद सासन ब्यवस्था से क्या समझते हैं, एक छोटा से overview तो हमने दे दिया, लेकिन body हमें लिखना है, तो company के इस्था ही तो प्रदान करने में क्या भूमिका थ ठीक है, body में क्या करेंगे, body में हम लिखेंगे कि जो company है, company को इस्था ही तो प्रदान करने में भूमिका थीक है, अब क्या करेंगे, इसको घेर देंगे ऐसे, है न, इस हिसाब से में खेरा बंदी करतेंगे, ठीक है, उसके बाद जो भाई आने वाले समय में जब द्वैद सासन पूरे भारत में नहीं लागू हो पाया, यानि कुछ तो कांड होंगे, कुछ तो दोस रहे होंगे, तो थोड़ा से यहाँ पर क्या कर लेंगे, द् सासन के दोस लिख लेंगे, ठीक है, ठीक है, लास्ट में क्या करेंगे, निसकर्स लिख लेंगे, हमारा जो कोस्चन्स है, वो पूरा का पूरा यहाँ से फुल्फिल हो जाएगा, तो आप answer राइटिंग करने से पहले, जो format होता है, जो answer का structure होता है, उसको पहले आप mind map कर कि पहले मुझे भूमिका लिखना है, भूमिका हमें क्या करना है, 20-23 सब्स में लिख लेना है, उसके बाद बॉड़ी प्याना है, बॉड़ी पर जो main तत है, प्रस्नका कि क्या पूछ रहा है, उसको लिखेंगे, अगर हो सफल रहा तो उसके lab को लिखेंगे, असफल रहा बस उसकी बात तो लिकर बात खतम कर लेंगे ठीक है अब आते हैं चल लिखने पे अब प्लीज अगर अभी तका वीडियो सुन रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है अब अपना एक काम करिए अपनी कॉप्य उठाइए पेन उठाइए और मेरे साथ अब लिखना शुरू करो आप ठीक है मेरे साथ अब लिखना प्लीज आप शुरू करो तभी दोखो प्रैक्टिस हो पाएगा पहले अपने कॉंप्यरेंस लेबल का बिल्द अप करो बिल्द अप करो तभी देखो हो पाएगा otherwise नहीं हो पाएगा, यह confirm मान के चलो, चलो, ठीक है, मैं थोला से इंग को पतला कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि आपको काफी copy जैसा feeling आवे, ठीक है, चलो, ठीक है, चलो लिखते हैं, ओके, तो भूमिका, भूमिका में, clear, भूमिका में क्या लिखेंगे, सो 1765 में क्या होगा, कलाईव ने बेंगाल में द्वित साशन ब्यवस्था कि स्थापना किया, इसमें जो वास्त्विक सकतिया थी, कंपनी के पास आ गया था, और उत्तरदाइप नभाब के पास था, मैंने बात किया न, कि उन्होंने क्या किया, वो चाहते तो डारेट तो वो क्या किये, कि नभाब को साइट से नहीं हटाए, पीछे से वो क्या कर लिए कि कंधे पे नभाब के बंदुग रख दिया, ट्रिगर खुद लगे चलाने, और नाम लगा नभाब का आने, तो नभाब को उन्होंने क्या किया नियाइक पडाली दे दिया, और जो सत्रसो पैसट में, जस्ट वेट, सत्रसो पैसट में, जो क्लाइव है, क्लाइव है, क्लाइव ने, बेंगॉल में द्वैद सासन, द्वैद सासन, ब्यवस्था, ब्यवस्था की स्थापना की, ठीक है, इस्थापना की, और इसमें क्या हुआ, इसमें वास्तिविक सकती, कम्पनी के पास, ठीक है, तथा उत्तर दाईतुन नवाब के पास थी, तथा उत्तर दाईतुन नवाब के पास थी, अब मेरी बात सुनना, ये किन सकती की बात कर, भई, द्वैद सासन क्या है, किस चड़िया का नाम है, यहाँ पर थोड़ा सम रफली बात कर लेते हैं, ठीक है, जो द्वैद सासन है न, इसका मतलब क्या है, देखिए, एक होता है, दिवानी, ठीक है, एक होता है, फोजदारी, ठीक है, इन्ही सासन की बात, जो दिवानी सासन फोजदारी है न, इन्ही को द्वैद सासन कहा जा रहा है यहाँ पर, ठीक है, तो दिवानी क्या हुआ, दिवानी अंग्रेजों के पास हो गया, और फोजदारी जो है, वो नबाब के पास चला गया इसी को द्वैद सासन कहा जा रहा है, ठीक है? कि दो लोगों के द्वारा, एक छेत्र का सासन सुरू हो गया, दिवानी के अंदर गत क्या आता था? पुलिसिंग आ जाती थी, पैसा आ जाता था, वसूली आ जाता था, सारी जो आर्थिक कलेक्शन्स है न, वो हो गया दिवानी चलाना वो हो गया फौजदारी के अंद बरगत बात समझ गया ठीक है तो इन ही की बात हो रही है यहीं है दोयद सासन ठीक है तो यह मैं रफली आप यहां को बता दिया हूँ प्लीज आप इसको नोट डाउन जरूर कर लेना तो भुमिका हमारा तैयार हो गया कि 1765 में कलाईब ने बेंगल में दोयद सासन विवस्था कि इसमें जो वास्तिविक सकती है वह कंपनी के पास था यहां पर एक काम एक कर सकते हो कि आप यह लिख सकते हैं कि जो दिवानी है जो दिवानी है वह अंग्रेजों के पास हो गई और फौसदारी जो है वह नबाब के पास हो गया या लिख सकते हो कि जो वास्ति लिख सकती है अंग्रेजों के पास हो गया और जो दाइत तो था जो उत्तर दाइत तो लिख सकती है वह नबाब के पास हो गया यहाँ पे आप कंपनी को इस्थाईत प्रदान करें भूमि का क्या थी? तो प्रतेष साषन से कंपनी का अन इयरोपी कंपनी वव भारती जनता का विरोथ ठीक है? चलिए लिख लेते हैं इसको तो पहले हम हेडिंग डालेंगे अ रहेगा कि बेंगाल में कमपनी को इस्थाईतों प्रतान करने में दोएदे सासन निम्न प्रकार सहायक रखी रही क्या लिखेंगे कि बेंगाल में बेंगाल में कमपनी को चलो कमपनी पुझा लिखते हैं तो आपको आदर थो जाएगी कम लिखने की कम्पनी को इस्थाईतो प्रदान करने में द्वैद सासन बेवस्था निम्न प्रकार सहायक रही अब इसको क्या करेंगे इसको करेंगे हम अंडर लाइन ठीक है यह भी आपको याद रखना है कि इसको हम अंडर लाइन करेंगे ठीक है, इसको हम underline करेंगे, ठीक है, बात समझ में आ गई, clear, अब यहाँ पर क्या क्या था, इसको हम क्या करेंगे, पूरा comprehensive चीजों को न लेके point by point लिखेंगे, ठीक है, क्या लिखेंगे, बेंगौल पर नियंतर के पहचात, यदि company इस पस्ट रूप से राजनितिक सकता, अ लोगों के सम्मुक आ जाता, लोगों के सामनी आ जाता, तो सारे भारती इसके फिरोत में एकतित हो जाते, जबकि द्वैद सासन में क्या हुआ, कि परत्यक रूप से बंगाल के नवाब का ही सासन था, जबकि वास्तिविक सकतियां company के पास चली गए, चली इसको लिख लेत हैं, ठीक है, बेंगॉल पर नियंत्रण के पस्चाथ, नियंत्रण के पस्चाथ, ठीक है, यदि company, यदि company, इस पस्ट रूप से, इस पस्ट रूप से, राजनितिक सकता, या या लिख सकते हैं, से, संपूर सकता, अपने हाथ में, ले लेता, तो, तो क्या होता, कि जो भारती लोग हैं, इसके विरोध को, वह सेह नहीं पाते, ठीक है, तो, भारती जनता का, विरोध का, सामना करना पड़ता, सामना करना पड़ता, ठीक है, बसरते, वास्तविक, बसरते, उन्हें क्या किया, कि जो वास्तविक सकती है, ठीक है, वह अपने पास रख करके, राजनितिक सकती, ठीक है, वह नवाब के हाथ में दे दिया, ठीक है, clear, so, क्या किया हुने, जो वास्तविक सकती है, अपने पास रखा, clear, और जो प्रत्याच सासन है, प्रत्याच सासन, नवाब के हाथ में था, clear, इसी को हम द्वैत्शासन कहते हैं, ठीक है, आगे उन्हेंने क्या किया, उन्होंने आगे क्या किया कि जो राजनितिक सक्तियां है हाथ में लेने से जो एगलेंड है और विदेशी सक्तियां है उनके बीच में कटुता आ गई ठीक है भाई उस समय फ्रांसीस भी थे पुर्तगीज भी थे डेनिस डेन्स भी थे उनके बीच में तो आ गए न यह अपना कहीं न कहीं विस्तारवादी चीजों को अपना स्वरूप दे रहे हैं तो यहां पर क्या लिखेंगे कि जो राजनितिक सक्तियां हाथ में लेने से इगलेंड तथा विदेशी सक्तियों के बीच में कटुता आ गई ठीक है विदेशी सक्तियों और इगलेंड के बीच कटुता आ गया ठीक है ओके चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है नेक्स्ट पॉइंट में क्या बात करेंगे कि जो कंपनी है ना कंपनी के पास देखे बंगाल पर प्रत्यच सासन करने के लिए अधिकारियों का भी अभाव था फीक है अभाव था इसलिए वो द्वैद सासन बिवस्था सहायक रही भाई जिस रेशियों में पॉपॉलेशन्स थी उतने रेशियों में इनके पास प्रसासक नहीं थे सैनिक नहीं थे ति इन्होंने क्या किया कि दुरगामी निती को अपनाते हुए जो एकुनॉमिक इस्तिती को सुधार करने वाले हतियार थे उन्होंने अपने हाथ में ले लिया फीक है सासन का जो इस्तिती के लिए था उन्हें नभाव के हाथ में शोड़ दिये इसे क्या हुआ कि बहुँ जादा इनके उपर सिल्दरी का भी बोज नहीं आया प्रसासर के संचलन के भी बोज नहीं आया और अपने जो मोटी था ये वो काम्याब हो गए और जो money कलेक्सन्स था वो भरपाई बहुत अच्छे मातरा में करना सुरू कर दिये तो क्या लिखेंगे कि कमपनी के पास नबाब जो बेंगॉल है बेंगॉल वो प्रत्यक्ष सासन करने के लिए अधिकारियों का अभाव था ठीक है कमपनी के पास बंगाल पर सासन करने के लिए करने के लिए सासन करने के लिए ओके अधिकारियों का अभाव था अधिकारियूं का अभाव था, ठीक है, अधिकारी जो थे, उनका अभाव था, क्लियर, इसलिए भी द्वेद सासन जो है, वह ब्यवस्था सहायक रही इसमें, ठीक है, इसलिए द्वेद सासन ब्यवस्था सहायक रही, इस लाइन में आप कन्फूज मत होईए, देखे, क्या मतलब कहा जा रहा है, कि भाई, जैसे ये पूरा छेतर है, इस छेतर का जो परिमाप है, यहाँ पर जो पॉपुलेशन्स है, जो यहाँ पर अस्तिती है, यहाँ पर सासन करने के लिए सैनिक चहिए, पुलीस चहिए, अधिकारी चहिए, प्रसासक चहिए, उस मात्रा में अंग्रेजों के पास उतने यहां पर सामर्थ नहीं था तो उन्होंने क्या किया कि यहां से पैसा उगाही वाला जो कर वाला मामला अपने हाथ में ले लिया बाकि यहां का जो सासन था वो नबाब के ही हाथ में छोड़ दिया उन्होंने इससे दो फायदा हुआ पहला फायदा ये हुआ कि उन्हों को जनता का आक्रोस का सामना नहीं करना पड़ा भाई उनको था गि नवाभी सासन कर रहे हैं दुसरा क्या हुआ कि जो द्वैद सासन थी उसको यहाँ पर बिल्कुल इस्टिबिल्टी मिली इनके इस रणिल्टी के हिसाब से कि दिवानी अपने हाथ में ले लिया पहुसदारी नवाभ के हाथ में दे दिया तो देखे कहने का मुदला पूरा का पूरा मामला यहीं है ठीक है चलिए आगे क्या लिखेंगे आगे लिखेंगे कि जो दोयद सासन था ना दोयद सासन ब्यवस्था के अंतरगत कम्पनी को अनेक गैर उत्पादन दायत्मों का बोच नहीं उठाना पड़ा क्लियर दोयद सासन के अंतरगत अंतरगत ठीक है कम्पनी को कम्पनी को अनेक गैर उत्पादन का बोज का सामना नहीं करना पड़ा चलिए अगले पॉइंट पर आते हैं और क्या था कि दोयत सासन जो विवस्था है कि अंतरगत कमपनी ने जो विदेसी कमपनीया थी अने ठीक है उनको नियमत करने जो प्राप्ति होती थी ठीक है नवाब के फरमान के नुसार उन्हें देने होते थे ठीक है और क्या हुआ इस विवस्था में हुआ क्या कि जो कमपनी था बेंगॉल के सत्ताबत पूरा अधिकार जमा लिया ठीक है और उसके पास किसी प्रकार की जिम्यदारी नहीं थी सबसे बड़ा देखे यहीं बात कहा जाता जब आप राजी वहित का किताब पढ़ेंगे ना स्पेक्ट्रम उसमें सबसे महदपुड यहीं बात होता है कि उन्हों ने क्या किया कि वह एक प्रकार से राज्य का संचालन कर रहे थे ठीक है कर रहे थे जबकि उनके पास किसी भी प्रकार की जिम्मेदारी भी नहीं थी ठीक है और उनके पास किसी प्रकार का जिम्मेदारी भी नहीं था भई राज में क्या हो रहा है सूखा पढ़ रहा है अकाल पढ़ रहा है भुखमरी आ रही है क्या हुआ, उनको किसी से क्या मतलब, उसका तो सिधा संपर्क नभाव से था उनको तशीव वहाँ से पैसा खिषना था अपनी कंपनी को मुनाफ़े में करणवर्ट करना था ठीक है बात समझ गए आप तो उनको राजी में क्या हो रहा नहीं और उनको किसी चीज़ से मतलब नहीं था उनको सिर्फ मुनाफा कमाने से मतलब था ये उनकी रड़नीती थी इस बातों को कौन समझा जो राजनीतिक प्रकड़ में सक्री थे राजनीतिक संस्थाओं में सक्री थे उनकी इस बात को समझ ले वह भी बहुत लेट समझे बहुत लेट समझे वहाँ के जनता कोई बात समझ में नहीं आई कि भीया वो पैसेक रिसोर्स पर ने अपनी गद्दी बना चुके है राजी में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है उनको किसी चीस से कोई मतलब नहीं था वो नवाब देखे और नवाब को क्या था 26 लाख रुपईया 26 लाख रुपईया पर यर दिया जाता था पुरे समराज को पुरे वो जो बैंकॉल समराज था उसको रेगुलेट करने के लिए प्रसासन उन पर करने के लिए लेकिन वो सब्सियेंट नहीं था ठीक है तो क्या हुआ कि जो समराज था वो आर्थिक बोज में भी दबता चला गया भै उनके पास पैसी नहीं होता था और यहाँ पर अंग्रेज क्या थी है जो दूसरा टॉपिक होने लिखा था वहाँ पर कि अद्वेद सासन के दोस ठीक है कालांतर में द्वेद सासन के दोस ठीक है द्वेद सासन के दोस अब यहाँ पर जो यह जैगे बचता है नहीं यहाँ पर कुछ हैं लिखते हैं अब यहाँ से point by point करके लिखेंगे, ठीक है, तो क्या लिखेंगे, कि जो बेंगाल था, बेंगाल की जो अब्यवस्था थी, कलाब, कमपनी के करमचारियों ने उठाया, ठीक है, बेंगाल की अब्यवस्था, कलाब, कमपनी के करमचारियों ने उठाया, चलिए, next point इसमें क्या लिखेंगे, कि कुशासन वह भरस्टाचार बढ़ाया गया, कुशासन वह भरस्टाचार बढ़ाया गया, ठीक है, next point क्या लिखेंगे, कि अंग्रेज या कमपनी, कचलो कमपनी लिखते हैं, ठीक है, कमपनी प्रत्यक चुरूप से जबाब दे नहीं थी, ठीक है, next क्या लिखेंगे, कि द्वैद सासन के अंतरगत, उन्होंने छेत्र के परिसानियों को नजर अंदाज किया, क्लियर, अब निस्कर्स आ गया, निस्कर्स क्या लिखेंगे, ठीक है, निस्कर्स क्या लिखेंगे, तो दिखें, जो द्वैद सासन बेवस्था था था न, वो बेंगॉल में नवाब को कठ पुतली बना कर रख दिया, और कंपनी को इस्थाइत प्रदान किया, और बेंगॉल ही नहीं, बल्कि संपुल बिटिस, जो भारती समराज थे न, वो अपने इस्थाइत को प्रदान किया, ठीक है, तो इसके मैंगनिटूड को आप क्या लिख सकते हैं, देखें, पोरा अगर भी बगर बातें, आप कहानी आपको पता चल गया, तो का लिखेंगे, कि इसके अंतरगत, इसके, कि ने, किसके, द्वैद सासन, ठीक है, चलो तो यहाँ पर इसके न लिखेंगे, अब द्वैद सासन लिखेंगे, कार किया, ठीक है, और, कार किया, चलो यहाँ पर कर लो, और, संपुर्वेटिस, सामराज, को, द्वैद सासन, इस्थायत, प्रदान, किया, सो अबरबड़ी, कोश्चन्स देखिए, पूरा का पूरा, कम्पलीट हो गया, चलिए, मैं काउंट कले तो, निसकर्स में, कितने सब लिखें हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दास, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सोला, सत्रा, अठारा, टोटल अठारा से, उननिस सब्द में, हमने निसकर्स को लिख लिया, अब देखें, हमने इन सारी बातों को कैसे लिखा, कब लिखा, हमने तब लिखा, जब हमें पलासी का यूद, बकसर का यूद, और इलहाबाद की संधी, इलहाबाद की संधी में ही, डिसाइड कर दिया था, कि द्वैद सासन, अब बेंगॉल में इस्थाबित होने वाला है, तो देखें, कई एंगल होते हैं, questions को लिखने के लिए, आप चाहें, तो इलहाबाद की संधी से भी सुरुवाद काम कर सकते हैं, कि इलहाबाद की संधी हुआ था न, ठीक है, इलहाबाद की संधी जो 1765 वाली थी, इलहाबाद की संधी से भी, आप सुरुवाद करके लिख सकते हैं कि लहाबाद की संधी जो हुआ एक तो संधी हुआ नबाब और अंग्रेज की बीच में है दुसरा हुआ अंग्रेज और साह आलम दुती के समक्ष हुआ और यिसी संधी से द्वैद सासन के बीज को भारत में बोया गया या अंखुरित हुआ ठीक है तो आप यहां से भी बातों को अपने इस पस्ट कर सकते हैं एक डामेंसंस वो हो गया और एक डामेंसंस यह हो गया जिससे की बाते यहां पर प्रस्तूत की गई है आपको कैसा लगा यह प्रयास आप कितना इस से मोटिवेट हो पारें कितना आपके लापकारी है आप जरूर कमेंट बॉक्स में अपनी बातों को जरूर दें और अपने लिख्योगी कॉपी को Civil Service for Official में आप जरूर प्रस्तूत करें, जरूर लिख, आपना सेंड करें, अपलोड करें, so thank you so much watching, चले मिलते हैं, फिर अगले सेग्मिन में, तब तक के लिए धन्य बाद, आप अच्छे से रहिए, प्रप्रेशन्स करें, बहुत अच्छा से हेल्दी रहिए, और बहुत हेल्दी, पढ़ाई करें, चले धन्य धन्य बाद, thank you so much watching